Hello everyone, welcome back our YouTube channel Destiny Commerce Academy. Today topic is theory of profit. Theory of profit, profit means profit is the rent of ability. कि एक एंटरप्रेन्योर, आपको याद हो तो हमने किया था लैंड के बदले जो मिलता है उसको हम रेंट बोलते हैं, लेबर के एवज में जो मिलता है हमें उसे उसको हम वेजेज बोलते हैं, और कैपिटल के लिए जो मिलता है उसको हम इंटरेस्ट बोलते हैं। इसी तरह से एंटरप्रेन्योर को जो मिलेगा उसको हम क्या बोलते हैं, profit. तो यही आज का अपना टॉपिक है। और जो रेंट है, वेजेज है, इंटरेस्ट है, इससे रिलेटेड हम पहले वीडियो में बात कर चुके हैं। तो profit, profit दो तरह का होता है आपका, two type of profit. Number one gross profit. Gross profit को अकाउंटिंग profit भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अकाउंटिंग profit भी बोलते हैं, ये याद रख लेना। इसी तरह से नेट profit को इकोनॉमिक profit बोलते हैं, इकोनॉमिक profit. नेट profit को क्या बोलेंगे? Economic profit. देखो रिवेन्यू, रिवेन्यू का मतलब क्या होता है? जो आपने सेल की, यानी कि जितनी आपने सेल की है उसको हम क्या बोलते हैं? रिवेन्यू बोलते हैं। तो टोटल सेल यानी कि total revenue minus explicit cost. Explicit cost आपको याद हो तो out of the pocket cost बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? आउट ऑफ पॉकेट, कि जो आप अपने जेब से निकाल कर किसी को देते हो, चाहे वो रेंट हो, चाहे वेजेज हो, चाहे सैलरी हो, चाहे इंटरेस्ट हो, कुछ भी आप लगा सकते हो। इम्प्लिसिट कॉस्ट का मतलब होता है कि अगर आप कोई काम खुद करते हो, बाहर वाले से ना करवा कर, उसको क्या बोलते हैं? इम्प्लिसिट कॉस्ट बोलते हैं। ठीक है, इम्प्लिसिट कॉस्ट बोल रहे हैं, इसको नॉर्मल profit भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? नॉर्मल profit. किसको? इम्प्लिसिट कॉस्ट को। देखो एक होता है ग्रॉस profit जिसको हम अकाउंटिंग profit बोलते हैं, एक होता है नेट profit जिसको हम इकोनॉमिक profit बोलते हैं, एक होती है इम्प्लिसिट कॉस्ट, उसको हम क्या बोलते हैं? Normal profit. तो दे-, आपने देखा तो ग्रॉस profit कैसे निकालते हैं? Total revenue minus explicit cost. और ग्रॉस नेट profit कैसे निकालेंगे? या तो आप ऐसे निकाल सकते हो total revenue minus explicit minus implicit, या फिर ग्रॉस profit की हेल्प से अगर आपको निकालना हो तो आप बोलोगे net profit, net profit equal to gross profit minus implicit cost. ठीक है ना। तो नॉर्मल profit कौन सा होता है? जो आपकी इम्प्लिसिट कॉस्ट के, जो एंटरप्रेन्योर को मिलता है, आप जो आप याद मतलब जो आप ये जो है एंटरप्रेन्योर को जो profit मिला है इसको हम क्या बोलते हैं? Normal profit. क्या बोलते हैं? Normally normal profit. Minimum profit in which, यानी कि नॉर्मल profit वो होता है जिसको देखकर ना ही तो कोई कंपनियां इंडस्ट्री के अंदर आती है और ना ही उसको कोई छोड़कर जाती है। और अब नॉर्मल profit जो नॉर्मल profit से अबो होता है उसको हम क्या बोलते हैं? अब नॉर्मल profit.
ठीक है, एक बार फिर डिस्कस किया गया अकाउंटिंग प्रॉफिट क्या होता है। अकाउंटिंग प्रॉफिट के रिगार्डिंग ग्रॉस प्रॉफिट और डायरेक्ट कॉस्ट बोल लो आप इसको, या फिर एक्सप्लिसिट कॉस्ट बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? एक्सप्लिसिट कॉस्ट आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है ना। चाहे वो वेजेस रेंट जो आपने आउट ऑफ द पॉकेट दिए। तो ग्रॉस प्रॉफिट हम कर चुके हैं, नेट प्रॉफिट हम कर चुके हैं, नेट प्रॉफिट को इकोनॉमिक प्रॉफिट भी बोलते हैं। फिर आता है इसकी थ्योरी। अपना नया कंसेप्ट क्या आता है? Theory of Profit, यानी कि अपना कंसेप्ट आता है Theory of Profit के रिगार्डिंग हम पढ़ेंगे। तो पहला क्या दिया गया सबसे पहले? सबसे पहले है आपका rent theory of profit. Rent theory of profit, ये rent theory of profit दी किसने थी? ये दी थी वॉल्कर ने। वॉल्कर ने कब? 1887। सोर्स ऑफ प्रॉफिट के रिगार्डिंग इसने बात की है। प्रॉफिट एक एबिलिटी है किसकी? एंटरप्रेन्योर की। A margin, a marginal producer does not arise profit. Marginal का मतलब होता है जो बंजर भूमि का आप बोल सकते हो कि बंजर भूमि पर खेती करने वाला। A marginal producer does not arise profit, यानी कि अगर आप बंजर भूमि पर एग्रीकल्चर करते हो तो उसके रिगार्डिंग आपको सिर्फ उतना ही मिलेगा जितना आपकी कॉस्ट लगी होगी, आप उसमें अलग से प्रॉफिट अर्न नहीं कर सकते। लेकिन इंट्रा मार्जिनल एंटरप्रेन्योर यानी कि जिसकी भूमि उपजाऊ होती है, फर्टिलाइजर होती, फर्टिलाइज होती है, तो वहाँ पर क्या होता है आपका ज़्यादा आप प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। कैसे? कॉस्ट को कम कर सकते हो। यानी कि मार्जिनल प्रोड्यूसर के पास कोई प्रॉफिट नहीं होता, इंट्रा मार्जिनल प्रोड्यूसर के पास प्रॉफिट होता है, वो अपनी कॉस्ट को कम करके प्रॉफिट अर्न कर सकता है। तो नंबर वन था आपका rent theory of, rent theory of profit के रिगार्डिंग। नेक्स्ट वन दिया गया है वेज Theory of Profit. टोइसिंग ने दी थी, सपोर्टेड बाय डेवनपोर्ट। प्रॉफिट क्या होता है? इज ए वेजेज। देखो पहले वाले में क्या था? Profit is the ability of entrepreneur. ये क्या है? Profit is the wages of entrepreneur arise due to, किसके कारण अराइज होती है? ड्यू टू स्पेशल एबिलिटी और इंटेलिजेंस, यानी कि स्पेशल एबिलिटी और इंटेलिजेंस आपके पास है तो आप वेज Theory of Profit के थ्रू प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। It is a mental process. ये क्या है? एक मेंटल प्रोसेस है। थर्ड वन आता है आपका marginal productivity theory of profit. Marginal productivity theory of profit दी थी चैम्पमेंट ने या स्टिगलर ने या फिर हैग ने। प्रॉफिट कैसे निकालते हैं? मार्जिनल प्रोडक्टिविटी, याद है मार्जिनल प्रोडक्टिविटी? मार्जिनल प्रोडक्टिविटी को हम क्या बोल सकते हैं? Marginal physical productivity. Physical productivity का मतलब क्या होता है सर? कितना आपने इनपुट लगाया था और कितना आपको उसके बदले में आउटपुट मिला है, ठीक है ना। अगर आप इनपुट कम लगाते हो आउटपुट ज़्यादा होता है तो इंक्रीजिंग है, वरना डिक्रीजिंग है। और अगर जितना इनपुट लगाया उतना ही आउटपुट होता है तो आपकी कांस्टेंट, ये हम पढ़ चुके हैं पहले, ठीक है। मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर, यानी कि प्रॉफिट किसके बराबर डिसाइड होता है?
Profit is equal to marginal productivity, ठीक है, ऑफ एंटरप्रेन्योर। इसके अलावा रिस्क Theory of Profit में क्या था, हावले ने दिया था, मार्शल ने इसका सपोर्ट किया था, enterprise and his productive process के रिगार्डिंग बात की गई। प्रॉफिट क्या है कि रिस्क टेकिंग एबिलिटी, अगर जो जितना ज़्यादा रिस्क लेगा वो उतना ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करेगा। फिर नेक्स्ट वन आता है रिस्क Theory of Profit, हम कर चुके हैं, यानी कि जो जितना ज़्यादा रिस्क लेगा वो उतना ज़्यादा ही प्रॉफिट कमा, कमाएगा। हावले ने इसके दिया था, मार्शल ने इसका सपोर्ट किया था। Uncertainty bearing theory of profit, ये नाइट ने दी थी, प्रोफेसर नाइट। इसने बोला कि दो तरह के रिस्क होते हैं, एक होता है इंश्योरेबल जिसका इंश्योरेंस किया जा सकता है, एक होता है नॉन इंश्योरेबल रिस्क। अगर जैसे risk of fire, theft, accident, इस टाइप के जो रिस्क है, लाइक आग लगना, चोरी होना या फिर एक्सीडेंट होना, इस टाइप का इंश्योरेंस होता है तो वहाँ पर प्रॉफिट आप अर्न कर नहीं सकते। रिस्क जितना ज़्यादा रिस्क होगा, अनसर्टेनिटी के साथ साथ नॉन इंश्योरेंस, नॉन इंश्योरेबल रिस्क भी होना चाहिए, लाइक कंपटीशन, टेक्नोलॉजी, ठीक है, बिजनेस साइकिल, यानी कि कभी रिसेशन कभी बूम, गवर्नमेंट पॉलिसी में चेंज होना, इंटरेस्ट या फैशन कंज्यूमर का उसमें चेंज होना, तो नॉन इंश्योरेबल रिस्क के थ्रू आप प्रॉफिट अर्न कर सकते हो और इंश्योरेबल रिस्क में नो प्रॉफिट, आप इसके थ्रू कोई प्रॉफिट अर्न नहीं करते, ये याद रखना। नेक्स्ट दे रखा है आपका socialist theory of, socialist theory of profit. Socialist theory of profit में देखिए क्या बोला गया है, कार्ल मार्क्स ने दी थी दास कैपिटल के थ्रू। क्या देखा, more the exploitation of labour, यानी कि कार्ल मार्क्स मानता था कि जितना ज़्यादा आप लेबर का एक्सप्लोइटेशन करोगे उतना ही ज़्यादा आप प्रॉफिट अर्न करोगे। नेक्स्ट वन था dynamic theory of profit, Clark के through. Profit is the reward of change in dynamic economy. Change in dynamic economy means कभी तो आपका आप बोल सकते हो बूम की कंडीशन आ सकती है, कभी आपकी रिसेशन की कंडीशन आ सकती है, यानी कभी तेजी कभी मंदी होना चाहिए, तभी इसको डायनामिक इकोनॉमिक बोलते हैं। यानी कि अगर बूम और रिसेशन आएगा तभी आप प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। अगर स्टेटिक, अगर फिक्स एक रेट से चलती रही इंडस्ट्री या आप बोल सकते हैं इकोनॉमी, तो आप प्रॉफिट अर्न नहीं कर सकते। ये जो dynamic change in dynamic economic means क्या होता है, like change in population, change in quality of capital, change in interest, need, fashion of consumer, technology में चेंज, ठीक है ना, ये याद रखना। नेक्स्ट वन आता है innovative theory of profit, Joseph A, ये दिया गया था innovative theory Joseph A Schumpeter ने, शम्पीटर ने, ठीक है। Profit is the reward paid to entrepreneur for his innovative endeavours, यानी कि जो उसने एफर्ट डाले हैं, जो आपने, जो उसने एफर्ट डाले हैं, कुछ कुछ नया इनोवेशन किया है, उसके थ्रू उसने जो प्रॉफिट अर्न किया है उसको बोलते हैं इनोवेटिव Theory of Profit, हम उसको बोलते हैं।
नेक्स्ट आता है demand and supply theory of profit. क्या बोलते हैं? Demand and supply theory of profit. अब डिमांड जो डिपेंड करती है, ये जो डिमांड डिपेंड करेगी, ये करेगी मार्जिनल रिवेन्यू प्रोडक्टिविटी। याद आपको कैसे निकालते हैं? Marginal physical productivity into price, market price आप बोल सकते हो। इसके थ्रू आप मार्जिनल रिवेन्यू प्रोडक्टिविटी निकाल सकते हो। मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्टिविटी क्या, वही कितना इनपुट आपने डाला उससे कितना आउटपुट आपने अर्न किया। सप्लाई जो डिपेंड करती है वो रिस्क बेयरिंग पर। अगर आप रिस्क ज़्यादा लेते हो तो आपका सप्लाई करो अपवर्ड चलता रहेगा, रिस्क कम हो गया तो आपका डाउनवर्ड आ जाएगा वापस, मतलब ऐसे ये सप्लाई करो बन जाएगा। अगर आप सप्लाई करो बनाते हैं ये डिमांड करो हो जाएगा, ठीक है, डी डी डिमांड करो हो जाएगा। फिर आता है आपका डिटर्मिनेशन ऑफ प्रॉफिट, कि प्रॉफिट को कैसे डिटरमाइन करेंगे। प्रॉफिट को डिटरमाइन कौन सी मार्केट में करना है, इम्परफेक्ट में या फिर परफेक्ट में। आपको पता है परफेक्ट में करोगे तो परफेक्ट में क्या होता है, रेट फिक्स होता है, प्राइस फिक्स होता है, यानी कि सारे इक्वल रिस्क बियर करते हैं, इसलिए सप्लाई करो क्या होगा इसका, हॉरिजेंटल, क्या हो जाएगा, हॉरिजेंटल, यानी कि फिक्स सप्लाई करो हो जाएगा आपका। और इसमें सप्लाई करो क्या, अपवर्ड, क्योंकि जो जितना रिस्क लेगा उसको उतना ही प्रॉफिट अर्न होगा। ये सप्लाई करो अपवर्ड, अपवर्ड सप्लाई करो। डिमांड करो एमआरपी पे डिपेंड करता है, इसलिए क्या होता है downward slope, left to right downward slope होता है। और जहाँ पर डिमांड एंड सप्लाई मिलती है वहाँ पर इसका प्राइस डिसाइड कर देते हैं, या वहाँ पर इतना प्रॉफिट अर्न आप कर लोगे। ये था आपका Theory of Profit के रिगार्डिंग कि Theory of Profit में प्रॉफिट क्या होता है। प्रॉफिट तीन तरह का, कौन कौन सा, अकाउंटिंग प्रॉफिट, इसके बाद आपका इकोनॉमिक प्रॉफिट, और फिर दे रखा था आपका कौन सा, इम्प्लिसिट कॉस्ट को हम बोलते हैं नॉर्मल प्रॉफिट। तो ये आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट कंसेप्ट आता है अपना इनकम, National Income के रिगार्डिंग। याद रखना National Income को एन वाई से भी डिनोट करते हैं या फिर N N P F C, net national product at factor cost. F C का मतलब होता है फैक्टर एट फैक्टर कॉस्ट, ठीक है। National income को हम वाई से डिनोट कर देते हैं। Okay, Adam Smith firstly present the concept of the national income. Adam Smith ने सबसे पहले National Income के बारे में बताया, उसकी जो बुक थी वेल्थ ऑफ नेशन, इसके अंदर National Income के बारे में क्या बोला गया है कि national income is the sum of monetary value all the goods and service produce within a country during a year. यानी कि एक साल के दौरान जो एक देश ने गुड्स एंड सर्विस का प्रोडक्शन किया है उनकी मॉनेटरी वैल्यू को हम क्या बोलते हैं, National Income. तो इसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं एक तो आपका ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट या फिर हम पढ़ेंगे National Income के बारे में। ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट जीएनपी या ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी, इसमें फ़र्क क्या है सबसे पहले तो यही याद रखना, जीएनपी, ठीक है, और एक देर का जीडीपी। जीडीपी में से अगर हम डेप्रिसिएशन घटा दें, देखो ग्रोस सॉरी जीडीपी में ठीक है, जीएनपी। अब देखो यहाँ पर क्या है, नेशनल, और यहाँ पर क्या है, डोमेस्टिक। ठीक है, नेशनल और डोमेस्टिक। तो डोमेस्टिक में अगर हम net factor income from abroad जोड़ दें तो क्या बनता है, जीएनपी बन जाता है। ये क्या है, इसके बारे में हम डिटेल आगे पढ़ेंगे। तो क्या कुछ दिया गया है जीएनपी के रिगार्डिंग, सबसे पहले बात की गई है। GNP refer to the total sum of market value of all goods and service produce in any nation during the year. ठीक है, ग्रोस टर्म इसलिए यूज नहीं, use, gross term use because depreciation is not deducted. जो स्टार्टिंग में दिया गया है आपको बता देता हूं मैं, जैसे जी डी पी, इस जी को एन में कन्वर्ट करना है, इस डी को एन में कन्वर्ट करना है, पी का प्रोडक्ट का प्रोडक्ट रह जाएगा। ठीक है, सपोज करो ये मार्केट प्राइस है, ये फैक्टर प्राइस है, बस यही चीज़ चेंज करनी है अपने को। अगर आपने ये सीख लिया तो इसमें कुछ भी नहीं। देखो ये, ये जो होता है ना जी पहला, देखिए जो ये फर्स्ट दिया गया है, ये जो जी है, इस जी को हम बोलते हैं ग्रोस। क्या बोलते हैं, ग्रोस। और इस एन को क्या बोलेंगे, नेट। ग्रोस के बाद नेट, क्या बोलते हैं, नेट। ओके, जो ये डी दी गया है इसको बोलते हैं डोमेस्टिक। क्या बोलते हैं, डोमेस्टिक। और इसको क्या बोलते हैं, नेशनल। क्या बोलेंगे, नेशनल। ठीक है, और ये एमपी, एमपी का मतलब होता है मार्केट प्राइस। एमपी का मतलब क्या होता है, मार्केट प्राइस। और एफसी, एफसी का मतलब होता है फैक्टर प्राइस। क्या होता है, फैक्टर प्राइस। मार्केट प्राइस का मतलब होता है आप कोई भी गुड्स अगर मार्केट से लेके आते हो उसको बोलते हैं मार्केट प्राइस। फैक्टर प्राइस का मतलब होता है उस गुड्स को बनाने में जिस जिसका भी आप बोल सकते हो कंट्रीब्यूशन है, लाइक अगर लेबर को से आपने वो गुड्स बनवाई तो लेबर को जो वेजेस दी उसको बोलते हैं फैक्टर प्राइस। बस यही चेंज करना आपको आना चाहिए। ठीक है, अब ग्रोस से नेट कैसे बनता है, या डोमेस्टिक से नेशनल कैसे बनता है, या मार्केट प्राइस से फैक्टर प्राइस कैसे बनता है, यही हमारा आज का पार्ट है, ये हम करेंगे। ठीक है, तो इसमें फर्स्ट वन दिया गया आपका ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट। क्या दिया गया है, ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट जीएनपी। इसके अंदर हम क्या क्या इंक्लूड करते हैं, wages, salary, interest, profit, dividend वगैरह, ये सारी चीज़ें हम इंक्लूड कर रहे हैं इसके अंदर। ठीक है, ये देखिए wages and salary, interest, profit, dividend, undistributed profit, corporate tax, indirect tax या डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन ऐड कर दिया, इसका मतलब क्या है, ये ग्रोस है। ये क्या है, ये ग्रोस। एक बस ये याद रख लेना, ग्रोस से अगर नेट पे जाना है तो लेस करना पड़ेगा क्या, डेप्रिसिएशन। लेस क्या करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन। यानी कि नेट के अंदर depreciation not include, depreciation is not include. Net के अंदर क्या है, डेप्रिसिएशन इज नॉट इंक्लूड, ठीक है। और ग्रोस के अंदर क्या है, डेप्रिसिएशन इज इंक्लूडेड, ठीक है। बस ये याद रख लेना आपको, ओके। तो नेक्स्ट वन क्या देखिए क्या दिया गया है, फिर दे रखा आपका पास <clears throat> ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट कैसे निकालते हैं। एक तरीका तो आपका ऊपर है, एक ये दे रखा है personal consumption expenditure, gross domestic private investment या नेट फॉरेन इन्वेस्टमेंट या फिर गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। या आप सिंपल ऐसे याद रख लो, देखो याद निकालने का तरीका, अगर आपको जीडीपी एमपी के बारे में जानना है तो इसका निकालने का तरीका क्या है, gross value added, gross value added at market price. MP का मतलब क्या है, at market price. Gross value added क्या होता है, जैसे मान लिया आपको एक ब्रेड बनानी है, तो ब्रेड बनाने के लिए क्या क्या चाहिए आपको, सबसे पहले वीट गेहूँ चाहिए, मान लिया कि आपने सौ रुपये के ले ली, ठीक है। इसके बाद एक मशीनरी चाहिए जिससे आप गेहूँ को फ्लोर आटे में कन्वर्ट कर सको, सपोज करो वो दो सौ रुपये की आई। फिर आप उसको रिटेलर को सेल या रिटेलर उसको आगे कंज्यूमर को बेचोगे तो उसके रिगार्डिंग अगर मान लिया बीस रुपये हम वो और इंक्लूड कर लेते हैं तो कितना हो गया सारा तीन सौ बीस। तो इसको बोलते हैं वैल्यू एडेड, ठीक है ना। क्या होता है वैल्यू एडेड भाई, कि जैसे फर्दर यानी कि गेहूँ अगर मान लिया <clears throat> सौ रुपये की दे रखी थी स्टार्टिंग में, उसकी वैल्यू बढ़कर कितनी होगी लास्ट में ब्रेड के रूप में तीन सौ बीस, ठीक है। या आप इसको केजी के हिसाब से मान लो बीस रुपये किलो गेहूँ लेके आए हो, लेकिन ब्रेड का जो मिलता है मान लीजिए दो सौ रुपये का पैकेट मिलता है पर केजी, तो उसके रिगार्डिंग जो ऐड होती गई बीच में इंटरमीडिएट। तो हम अगर ग्रोस वैल्यू एडेड आपने निकाल ली, यानी कि सारी चीज़ें आपने जोड़ते चले गए, ठीक है। मान लिया किसान ने सपोज करो, हम्म, पंद्रह रुपये की उसकी थी, उसने बीस रुपये में बेचा तो पाँच रुपये उसने कमा ली। इसी तरह से, आ, फ्लोर आटा मिल वाले ने बीस की ली और उसको पीस कर पच्चीस में बेच दिया तो पाँच रुपये उसने कमा ली। ऐसे ही उस आटे को ब्रेड वाले ने ले लिया पच्चीस में, उसने ब्रेड बना के तीस में बेच दी पाँच में, तो इसको क्या बोलेंगे, जो हर स्टेज पर ऐड होता गया उसको क्या बोलते हैं, वैल्यू एडेड। क्या बोलते हैं, वैल्यू एडेड, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा <clears throat> नेट नेशनल प्रोडक्ट एन एन पी, तो क्या है, देखो इनको सारे जितने भी फॉर्मूले इनको याद करने का सिंपल एक ही तरीका है। सबसे पहले ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट एमपी, ये आपको आना चाहिए। इसका तरीका सिंपल क्या है, ग्रोस वैल्यू एडेड एमपी। और ग्रोस वैल्यू एडेड क्या होता है, हाँ जी, gross value gross value added MP, ये कैसे निकालते हैं sir? Gross value added MP का मतलब होता है जो भी आप सामान लेके आए हो उसको कितने कितने रेट में आपने परचेज किया। जैसे मैंने बताया, अगर आप आटा लेते हो बीस में उसको पीस कर बेच रहे हो तीस में, तो दस रुपये वैल्यू एडेड होगी वहाँ पर स्टेज पर, ठीक है ना। पहले कितने का, बीस रुपये लगे थे, फिर उसको कन्वर्ट करके उसने क्या किया, तीस रुपये में, फिर आगे उसको कन्वर्ट करके तीस रुपये, ऐसे जो वैल्यू एडेड होती चली जाएगी उसको हम बोलते हैं ग्रोस एनुअल वैल्यू एडेड। तो ये आपको ये निकालना है बस। इसके बेस पर अगर आपने G D P M P निकाले, इसके बेस पे सारे निकल जाएंगे। क्यों, जी से एन में कन्वर्ट होना बता देंगे, डी से एन में कन्वर्ट होना, पी का प्रोडक्ट रहेगा, एम पी का एफ सी बन जाएगा। और इसी को क्या बोलते हैं, National income बोलते हैं। क्या बोलते हैं, National income बोलते हैं, ठीक है, इसको National income बोलते हैं बस। तो National income कैसे निकालते हैं, पहले हम करते हैं इसको, देखिए तो ग्रोस, मैं आपको National income निकालने का बता देता हूँ। G N N P F C, इसको National income बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, ये कैसे निकालेंगे, सपोज कर हम बिल्कुल लोएस्ट लेके चलते हैं, एम पी दे रखा है। सबसे पहले इस जी को एन में कन्वर्ट करना है। जी को एन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन। जी को यानी कि ग्रोस में से अगर हम डेप्रिसिएशन लेस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, नेट। तो देखो जी यहाँ तक अगर हमने इतना कर दिया, इसका मतलब ये क्या किया हमने, जी को कन्वर्ट कर दिया किसमें, एन में कन्वर्ट कर दिया। जी को किसमें कन्वर्ट कर दिया, एन में कन्वर्ट कर दिया। इसी तरह से इस डी को एन में कन्वर्ट करना है। जब हम डोमेस्टिक को, जब हम डोमेस्टिक को, ठीक है, जब हम डोमेस्टिक के अंदर अगर हम net factor, net factor income from abroad, यानी कि अपने देश के लोगों ने विदेश में जाकर कितना पैसा कमाया और विदेश के लोगों ने इंडिया में आकर कितना पैसा कमाया, उनका अगर हम नेट निकाल दें तो उसको बोलते हैं net factor income from abroad. तो क्या करेंगे, जो हमारे पास ग्रोस क्या है, डोमेस्टिक है ना, तो डोमेस्टिक के अंदर अगर ये निकाल देते हैं तो ये हमारा क्या बन जाता है, ये हमारा बन जाता है नेशनल। क्या बन जाता है, नेशनल। तो इसमें क्या करेंगे, हम ऐड कर दें क्या, net factor income from abroad. अब हमारा क्या हो गया सर, ये जी भी आपने कन्वर्ट कर दिया एन में। अब आता है फैक्टर प्राइस, और ये क्या है, मार्केट प्राइस, ठीक है, मार्केट प्राइस और फैक्टर प्राइस। तो फर्क क्या करेंगे हम इसमें से, आपको पता हो जैसे फिक्स कॉस्ट है, क्या है, fix cost, sorry factor price है। मान लिया कि आपने कोई चीज़ बनाई है सौ रुपये में, कितने रुपये में बना दी, सौ रुपये में। गवर्नमेंट ने टैक्स लगा दिया तो क्या होगा, दस रुपये टैक्स लग गया तो कितनी होगी, एक सौ दस। कितनी होगी, एक सौ दस। तो गवर्नमेंट ने क्या कर दिया सर, दस रुपये का टैक्स लगा दिया, ठीक है, okay, tax at the rate ten percent. तो एक सौ दस रुपये की आप उसको मार्केट में बेचोगे। अब मान लिया कि गवर्नमेंट ने बोल दिया कि हम बीस रुपये की सब्सिडी देते हैं, क्या देते हैं, सब्सिडी दे दी, छूट दे दी अपने को, ठीक है। तो हम मार्केट में कितने बेचेंगे, नब्बे रुपये में, ठीक है। तो ये तो आपका क्या था, आप बोल सकते हैं सर फैक्टर कॉस्ट, क्या थी, फैक्टर कॉस्ट। और ये आपका क्या हो गया, नब्बे रुपये, यानी कि सौ रुपये आपकी क्या थी फैक्टर कॉस्ट, नब्बे रुपये आपके क्या हो गया मार्केट प्राइस, क्या हो गया मार्केट प्राइस। तो आपने देखा हो तो फैक्टर कॉस्ट में टैक्स तो जुड़ता है, सब्सिडी घटती है। अगर हमें उल्टा चलना हो, अभी हमारे पास क्या दे रखा है, मार्केट प्राइस दे रखा है, हमारे पास दे रखा क्या, मार्केट प्राइस। अभी हमें मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट की तरफ जाना है तो क्या करेंगे सर, सब्सिडी को तो जोड़ दो जो घटाया था, ठीक है, और इनडायरेक्ट टैक्स को क्या कर दो, घटा दो। इनडायरेक्ट टैक्स को हम क्या कर देंगे, घटा देंगे, बस, ठीक है, इन दोनों को। या फिर हम क्या करते हैं, देखिए इसको इनडायरेक्ट टैक्स और इसको फैक्टर कॉस्ट से अगर आप इसमें जोड़ देते हो क्या, नेट इनडायरेक्ट टैक्स, अगर ये जोड़ देते हो तो हमारे पास आ जाता है मार्केट प्राइस। क्या आ जाता है, मार्केट प्राइस। और नेट इनडायरेक्ट टैक्स में क्या क्या आता है, नेट इनडायरेक्ट टैक्स, ये कैसे निकालते हैं सर, ये निकालेंगे indirect tax, indirect tax minus subsidy, minus subsidies, ठीक है, ये हम ऐसे निकालते हैं। तो आप डायरेक्ट यहाँ पर क्या कर सकते हो, माइनस या प्लस करना है, मार्केट प्राइस है तो माइनस होगा, माइनस इनडायरेक्ट टैक्स। अगर माइनस करोगे तो आपने देखा अगर बाहर माइनस करते हैं सब्सिडरी क्या हो जाएगी, माइनस की, और इनडायरेक्ट टैक्स क्या हो जाएगा, प्लस का, बस। लेकिन आप डायरेक्ट भी कर सकते हो इसको, ठीक है। तो हमने क्या किया, जी को अब सारा डिटेल ये आ गया आपका कंप्लीट, इसको जोड़ने से और फिर ये आपका लास्ट का। देखिए यहाँ पर तो हमने क्या कर दिया, ग्रोस को नेट बना दिया, ग्रोस को क्या कर दिया, नेट बना दिया, डेप्रिसिएशन घटा गए, ठीक है, ग्रोस को हमने नेट बना दिया। यहाँ हमने क्या किया, डोमेस्टिक को नेशनल बना दिया, डोमेस्टिक को नेशनल बना दिया, ठीक है। और यहाँ हमने क्या किया, ऊपर हमने क्या किया, फैक्टर, सॉरी मार्केट प्राइस को हमने कन्वर्ट कर दिया फैक्टर कॉस्ट में, बस यही था आपका ओवरऑल। जीडीपी एमपी आपको गिवन होता है। जीडीपी एमपी क्या होता है मैं फिर से बता देता हूँ। जीडीपी एमपी का मतलब होता है आपका, अ, ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी कि जो भी गुड्स आप परचेज करके लेके आते हो उसकी जो वैल्यू होती है उसको हम बोलते हैं ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। और यही इसकी डेफिनेशन भी क्या, sum total sum of market value, total sum of market value of all goods and service produce in a country in any nation during the year. बस इसी को क्या बोलते हैं हम, जीडीपी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, जीडीपी। ग्रोस टर्म यूज किया गया क्योंकि इसमें डेप्रिसिएशन नहीं घटाया गया, ठीक है। तो ये आपका दिया गया था जीडीपी, हो जाएगा। तो ये था ओवरऑल। आप ये मान लो कि सारा का सारा जो डिटेल है वो आपकी यही दे रखी है, तो एक बार आप इसको ऐसे देख लेना, ये सारा डिटेल में हो गया आपका।
ठीक है, तो अभी देखिए आप, हम्म, अब देखो ये सारा जो है आप इसका स्नैपशॉट ले सकते हो, तो यहाँ से आपका ये कवर हो जाएगा। होप सो ये कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अभी हम बढ़ते हैं आगे। देखिए फिर यानी कि National Income हमने कैसे निकाल दिया, आपको पता है National Income हमने निकाला कैसे, वो आप कर सकते हो, यानी कि जीडीपी एमपी माइनस डेप्रिसिएशन, मैं अब डायरेक्ट कर रहा हूँ, plus net factor income from abroad, ठीक है, और क्या कर सकते हैं फिर आगे माइनस, माइनस कर सकते हैं हम net income, net indirect tax, क्या कर सकते हैं नेट इनडायरेक्ट टैक्स, बस ये आपके पास आ जाएगा। अब ये क्या था, जीएन से निकाल रखा था, इसने किसने निकाल दिया जीएन। देखो एन तो एन है, इसमें चेंज नहीं करना, पी के पी में चेंज नहीं करना, सिर्फ क्या करना है सर ग्रोस दे रखा है, नेट निकालना, तो डेप्रिसिएशन लेस करके निकाल देंगे। अगर आपको निकालना है National Income, क्या indirect tax plus government subsidiary, वही तो है indirect tax plus government subsidiary, बाहर माइनस का सिंबल अगर आप लगाना चाहो तो माइनस से कर सकते हो, माइनस इनडायरेक्ट टैक्स और प्लस गवर्नमेंट सब्सिडरी, वही है जो मैंने करवाया, तो आप ये याद रख लेना, आपका इसी से काम बन जाएगा, ठीक है, ओके। अब अगर आपने National Income निकाल ली, क्या निकाल ली, National Income आपने अगर निकाल दी, तो National Income से पर्सनल इनकम हम निकाल सकते हैं, अपनी कितनी होगी, national income, national income plus transfer payment जो आपको मिला है माइनस, आप इसमें से लेस क्या क्या करोगे, आप करोगे सर कॉरपोरेट टैक्स, हम इसमें से कॉरपोरेट टैक्स को लेस कर सकते हैं, और हम लेस कर सकते हैं अनडिस्ट्रीब्यूटेड Profit, कॉरपोरेट Profit या फिर सोशल सिक्योरिटी। सोशल सिक्योरिटी के रिगार्डिंग हम कर सकते हैं corporate tax, undistributed corporate profit, social security contribution, इसको आप लेस कर देना तो ये आपके पास क्या आ जाएगा पर्सनल इनकम। लेकिन national income plus transfer payment में से आप लेस करोगे corporate tax minus undistributed, undistributed profit, corporate profit और सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन को, ठीक है। फिर देर का आपका डिस्पोजेबल इनकम, यानी कि अगर आपने पर्सनल इनकम निकाल ली तो आपके क्या आ जाएगा डिस्पोजेबल, सिर्फ डायरेक्ट टैक्स लेस कर देंगे, क्या कर देंगे डायरेक्ट टैक्स लेस कर देंगे। देखो क्या था, अगर मैं डिस्पोजेबल इनकम को थोड़ा सा वाइड करूं, डिस्पोजेबल इनकम कैसे निकालते हैं, सपोज करो आपके पास National Income दे रखी है, National Income में ऐड क्या कर देंगे ट्रांसफ़र पेमेंट, ट्रांसफ़र पेमेंट यानी कि अनडिस्पोजेबल इनकम में ऐड कर देंगे transfer payment minus corporate taxes minus undistributed profit minus social security contribution जो है, ठीक है। इससे आपका क्या आ जाएगा, इससे आ जाएगी पर्सनल इनकम, यानी कि इससे जो मिलकर बनेगा ये, ये आपके क्या आ जाएगी पर्सनल इनकम। और इसमें से भी लेस कर दें किसको, डायरेक्ट टैक्स को, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, डिस्पोजेबल इनकम आ जाएगी। तो कंप्लीट आप ऐसे भी याद रख सकते हो, ठीक है। या फिर डायरेक्ट भी निकाल सकते हो, अगर आपके पास पर्सनल इनकम का डेटा नहीं है तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हो, कंजप्शन एक्सपेंडिचर प्लस में सेविंग, ये भी क्या होता है आपके पास, डिस्पोजेबल इनकम। क्या होता है, डिस्पोजेबल इनकम। अब हम करते हैं method of measurement of national income, कि National Income को कैसे मेजर करेंगे, उसके क्या-क्या मेथड है वो दिया गए हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तीन तरह के मेथड होते हैं, three method of national income measurement. पहला आता है प्रोडक्शन मेथड, दूसरा आता है आपका प्रोडक्शन मेथड के बाद में प्रोडक्शन मेथड, इनकम मेथड और expenditure method. Production method, income method और प्रोडक्शन, इनकम मेथड और एक्सपेंडिचर, यानी कि आप बोल सकते हो सर प्रोडक्शन, इनकम और एक्सपेंडिचर मेथड। तीन तरह के मेथड हम यूज करते हैं National Income को मेजर करने के लिए। यानी कि इन तीन तरीके से हम क्या कर सकते हैं, National Income को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो पहला दिया गया आपका प्रोडक्शन मेथड, इसको हम वैल्यू एडेड मेथड भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, वैल्यू एडेड मेथड भी बोल सकते हैं, वैल्यू एडेड मेथड भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये कैसे निकालते हैं, इसके थ्रू, इसके थ्रू आप National Income कैसे निकालोगे। देखो वैल्यू एडेड प्रोडक्शन, प्रोडक्शन जो होता है ये होता है at market price, at market, market price, ये थोड़ा याद रख लेना, किस बेस पे होता है ये, मार्केट प्राइस पे। जबकि इनकम मेथड होता है वो होता है at factor cost, at factor, ठीक है, मार्केट प्राइस या फिर एट फैक्टर कॉस्ट, ये आपको ध्यान रख लेना है, एट फैक्टर प्राइस या फैक्टर कॉस्ट बोलो आप, ठीक है ना, तो ये ध्यान रख लेना। वैसे तीनों को साथ में हम कैसे यूज कर सकते हैं, देखिए नॉर्मली जो National Income होती है, क्या होती है, National Income, National Income बराबर होती है आपकी नेशनल प्रोडक्शन के, और नेशनल प्रोडक्शन बराबर होता है आपका नेशनल एक्सपेंडिचर के, नेशनल एक्सपेंडिचर के, ठीक है। देखिए हम करते हैं National Income का मतलब क्या था, अगर हम मान लेते हैं कि एक नेशन के अंदर सिर्फ दो ही व्यक्ति हैं, एक्स और वाई, उन्होंने अर्निंग की, एक ने सौ दूसरे ने दो सौ, तो टोटल कितनी होगी, तीन सौ रुपये। अब तीन सौ रुपये क्या करेंगे, खर्चा कर देंगे, तो सारा का सारा खर्चा करेंगे तो क्या हो जाएगी, नेशनल एक्सपेंडिचर हो जाएगा। अब नेशनल एक्सपेंडिचर होने लगा, यानी कि लोग खर्चा करने लगे, तो क्या करेगा, उसका प्रोडक्शन करना पड़ेगा। यानी कि पहला स्टेज National Income हो गया अगर मानते हैं, दूसरा आपका नेशनल एक्सपेंडिचर हो गया, तीसरा आपका नेशनल प्रोडक्शन करना पड़ेगा। अब प्रोडक्शन करेंगे तो जो फैक्टर से हम प्रोडक्शन करेंगे, लेबर वगैरह से, उसको पेमेंट करनी पड़ेगी, तो फिर फोर्थ यही हो जाएगा, ऐसे सर्कल घूम जाएगा, आप बोल सकते हो। क्या क्या, आप बोलोगे सर National Income के बाद आता है नेशनल एक्सपेंडिचर, फिर आता है नेशनल प्रोडक्शन, और ये ऐसे घूमता रहेगा, फिर से National Income, ठीक है ना, ये सर्कल ऐसा चलता रहेगा बस। तो इसलिए तीनों के थ्रू भी हम National Income निकाल सकते हैं, नेशनल प्रोडक्शन, ठीक है। तो प्रोडक्शन के थ्रू हम कैसे निकालेंगे, census, census of production method. तो इसके थ्रू हम निकालने का तरीका क्या है, आपको पता होना चाहिए जीडीपी एमपी या नेशनल प्रोडक्शन को हम नेशनल आउटपुट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आउटपुट। आउटपुट मेथड बोल लो, वैल्यू एडेड मेथड बोल लो, या प्रोडक्शन मेथड बोल लो, बात एक ही है। बात क्या है? एक ही है। इसके अंदर हम क्या निकालना होता है, इसके अंदर हम निकालना है gross domestic product at market price. GDP MP हमें निकालना होता है। इसके थ्रू क्या निकालेंगे, G V A M P, gross value added. Gross value added, gross value added का मतलब होता है जो भी आपने काम किया उस सब के रिगार्डिंग, ठीक है ना, ग्रोस वैल्यू एडेड। तो आपको क्या चाहिए, जी डी पी एम पी चाहिए। या तो आप डायरेक्ट इसके थ्रू निकाल सकते हो, या फिर हम क्या कर सकते हैं, अगर आपके पास है जी डी पी एफ सी, क्या है जी डी पी एफ सी, तो इसके थ्रू भी निकाल सकते हो आप। देखो एम पी एफ सी में क्या करेंगे, एफ सी में हम ऐड कर देंगे net indirect, net indirect taxes, add कर देंगे नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, तो आपका एम पी भी आ जाएगा, ठीक है, ओके। इसके बाद आप जो निकालते हो ग्रोस वैल्यू एडेड, ठीक है, gross value added market price, इसका एक तरीका और है, आप क्या कर सकते हो, सेल प्लस में closing stock minus opening stock, ठीक है, माइनस इंटरमीडिएरी या इंटरमीडिएट कंजप्शन, इसकी ये भी फॉर्मूला इसका क्या आपका ग्रोस वैल्यू एडेड का है, sale closing stock minus opening stock और minus intermediate consumption, minus intermediate consumption, इसके थ्रू भी आप निकाल सकते हो, ठीक है। या फिर अगर इसका एक फॉर्मूला और है, अगर सेकंड और करना चाहो तो आप क्या, वैल्यू ऑफ आउटपुट की एग्जैक्ट वैल्यू क्या है, माइनस कर दो इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट कंजप्शन की बिचौलियों का कमीशन निकाल दो, कंजप्शन। तो ये भी आपका क्या निकाल सकते हैं, ग्रोस वैल्यू एडेड। अगर ये आपके पास आ गया तो आपके पास क्या है, ये किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है आपका G D P M P के बराबर। किसके बराबर होता है, G D P M P के बराबर, ठीक है। तो अगर G D P M P आ गया फिर इसके थ्रू तो आप निकाल ही सकते हो ना, N N P F C निकालना है तो जी को एन में कन्वर्ट करो, डी को एन में कन्वर्ट करो, एम पी को एफ में कन्वर्ट करो। तो ये हम करना अभी सीख के आई हैं। नेक्स्ट दे रखा आपके बाद, इसके बाद इनकम मेथड। इनकम मेथड कैसे निकालते हैं, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज। कंपनसेशन के अंदर नॉर्मली हम वेजेज ले लेते हैं लेबर की जगह, ठीक है ना, लेकिन वेजेज, सैलरी, कोई प्रोविडेंट फंड में पैसा है, इनकी एम्प्लॉयज को जो कुछ भी मिलता है वो हम यहाँ लिख सकते हैं, ठीक है। नॉर्मली जो इनकम होती है वो चार फैक्टर से मिलकर हम बनाते हैं, क्या क्या, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर, एंटरप्रेन्योर, ठीक है, एंटरप्रेन्योर। तो लैंड के बदले में जो मिलता है उसको हम रेंट या फिर रॉयल्टी बोल देते हैं। क्या बोलते हैं, रॉयल्टी। लेबर को हम मिलता है उसको एम्प्लॉयज कंपनसेशन बोलते हैं। कैप इंटरेस्ट, कैपिटल के बदले इंटरेस्ट मिलता है और एंटरप्रेन्योर के बदले प्रॉफिट। एंटरप्रेन्योर को क्या मिलता है, प्रॉफिट। इन सबको ही हम क्या बोल देते हैं, आपका G D P F C. क्या बोल देते हैं, G D P F C, ये आ जाता है यहाँ पर। देखो प्रोडक्शन मेथड हमने पहले ही बात की, ये तो मार्केट प्राइस पे होता है, एमपी पे, और ये क्या होता है, फैक्टर प्राइस पे। किस पे होता है, फैक्टर प्राइस या फैक्टर कॉस्ट पे होता है, ठीक है। तो इसको के थ्रू हम आप निकालना चाहो तो ऐसे भी निकाल सकते हो। अगर आपके पास एन डी एफ सी हो गया, N N Y N N P F C आपको निकालना है, इसको National Income बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, National Income बोलते हैं, ये याद रख लेना बस। कैसे निकालेंगे, N D P F C दे रखा तो क्या करेंगे सर, एन तो है, एन है, इसमें कोई चेंज नहीं, डोमेस्टिक से नेशनल पे जाना है तो क्या करेंगे, net factor income from abroad को जोड़ देंगे। एफ सी एफ सी है तो ठीक है, बस सिर्फ इतनी, चलो ये आया चेंज करना है। तो अगर आपको फॉर्मूले बनाने आ गए तो फिर तो है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली आपको, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट दे रखा है फिर आपका इसके अंदर सेंसस एक्सपेंडिचर मेथड। क्या दे रखा है, सेंसस एक्सपेंडिचर मेथड। इसमें क्या बोला गया, एक तो होता है प्राइवेट फाइनल कंजप्शन, सी से बोलते हैं, गवर्नमेंट फाइनल कंजप्शन, इसको जी लिख देना, यहाँ पर जी से बोलते हैं। इन्वेस्टमेंट को हम आई से बोलेंगे, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर और नेट एक्सपोर्ट इंपोर्ट हम बोल सकते हैं। यानी कि आप National Income कैसे निकाल सकते हो, कंजप्शन प्लस में government final consumption expenditure, private consumption expenditure, government final consumption expenditure plus में इन्वेस्टमेंट प्लस में एक्सपोर्ट या इंपोर्ट, आप डायरेक्ट बोल सकते हैं, नेट एक्सपोर्ट हम बोल सकते हैं। इन्वेस्टमेंट दो तरीके की होती है, ये याद रखना। एक होती है आप जो इन्वेस्टमेंट करते हो एक इन्वेस्टमेंट हम करते हैं फिक्स, मतलब आप बोल सकते हो बिजनेस के लिए। किसके लिए? बिजनेस के लिए। यानी कि investment expenditure, gross domestic capital expenditure by firm, यानी कि जो फर्मों द्वारा किया जाता है, ये किसके द्वारा किया जाता है? बाय फर्म। अब फर्म दो तरीके से कर सकती है, या तो वो फिक्स एसेट ले सकती है इन्वेस्टमेंट के थ्रू, या फिर वो इन्वेंट्री में पैसा लगा सकती है। किसमें लगा सकती है? इन्वेंट्री, ठीक है, या तो फिक्स एसेट या फिर इन्वेंट्री। तो इसी को बाइफिकेट किया गया है, किसको? देखो private consumption, private final consumption expenditure, ये दूसरे मेथड में गवर्नमेंट का डायरेक्ट दे रखा है। अब इसको एक्सप्लेन किया गया इन चार पॉइंटों से, ये फोर पॉइंट दिए गए किसके लिए? इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर के रिगार्डिंग, और, और तो सेम है ही। तो आपके पास ये क्या आ जाएगा? G D P M P आ जाएगा। क्या आ जाएगा? G D P M P, ये आपके पास आ जाएगा। आपको निकालना क्या है? N N P F C निकालना है, तो ऑफ से आप निकाल दोगे। जी से एन पे क्या करोगे तो डेप्रिसिएशन कर देंगे लेस, डी से एन पे करेंगे तो क्या देंगे, ऐड कर देंगे net factor income from abroad, और एम पी से करेंगे तो क्या करेंगे, माइनस कर देंगे इनडायरेक्ट इनकम टैक्स या sorry indirect tax, net indirect tax आ जाएगा, आप कर लोगे यहाँ पर, ठीक है। तो इसके अंदर फिक्स के अंदर क्या कुछ रखा है, business fix investment, government fix investment, एक तो ये आ जाएगा। एक आ जाएगा आपका इन्वेस्टमेंट ऑन रेजिडेंशियल कंस्ट्रक्शन या फिर इन्वेंट्री वाला, यानी कि तीन तो आ गया आपके फिक्स के रिगार्डिंग और एक आ गया आपका इन्वेंट्री के रिगार्डिंग, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए आगे क्या दिया रखा है, in 1868, in 1868 first time Dada Bhai Naoroji, यानी कि कांग्रेस का को फाउंडर था Dada Bhai Naoroji, when he estimate Indian per capita income, उसने एक बुक थी, उन्होंने सबसे पहले एस्टिमेट किया था इंडियन पर कैपिटा इनकम, किसको? दादा भाई नौरोजी ने। इसकी बुक थी poverty and British rule in India. Per capita income जो इन्होंने मेजर की थी दादा भाई ने, वो थी ट्वेंटी रुपीज़। कितनी थी? ट्वेंटी रुपीज़। निकालने का तरीका क्या, पर कैपिटा इनकम का फॉर्मूला है national income of country divide by population of the same year, यानी कि उस जिस साल को आप, जिस साल की आपने पॉपुलेशन इनकम ली है उसी साल की पॉपुलेशन आपको लेनी है। अभी जो हमने National Income का कंसेप्ट किया उसी को थोड़ा सा डिटेल में दे रखा है, सो आप बोल सकते हो क्रक्स दे रखा है इसका निकाल के। तो इसलिए क्या बोला गया इसमें, National Income at a glance, एक नज़र में क्या कुछ है देखिए, जीडीपी क्या कुछ दे रखा आपका, जीडीपी। जीडीपी कैसे निकालते हैं, एनडीपी प्लस में डेप्रिसिएशन। देखो अगर एन दे रखा है, एन से हमें जी पे जाना है तो एन से माइनस क्या किया था, डेप्रिसिएशन घटाते हैं, जी से ग्रोस में से डेप्रिसिएशन घटाएंगे तभी तो नेट आता है। अगर मान लिया कि आपको ग्रोस निकालना है तो क्या करेंगे, ग्रोस इस साइड रह जाएगा, नेट प्लस में डेप्रिसिएशन हो जाएगा, वही हमने किया है, नेट प्लस में डेप्रिसिएशन ऐसे निकाल सकते हो। नेक्स्ट है कि एनएनपी से जीडीपी क्या करेंगे, आप देखो पहले ग्रोस को एन में कन्वर्ट करने के लिए डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे, ठीक है। तो जो मैंने फॉर्मूला आपको करवाया है वही है सारा, उसके अलावा कुछ भी नहीं इसमें। एनडीपी को दिया गया है, तो ये है फैक्टर कॉस्ट। क्या है? फैक्टर कॉस्ट। यहाँ पर आप थोड़ा मेंशन कर लेना फैक्टर कॉस्ट। अब आपके पास है देखो N D P F C आपको निकालना है। क्या निकालना है? N D P F C. जबकि आपके पास दे रखा है क्या? G N P M P दे रखा है। क्या चेंज करना है आपको? चेंज करना है पहले तो जी को एन में कन्वर्ट करना है। जी से एन पे जाने के लिए लेस डेप्रिसिएशन करते हैं, वेरी गुड। फिर एन को डी में कन्वर्ट करना है। अब देखो नेशनल से डोमेस्टिक, डोमेस्टिक से नेशनल जाते हैं तो हम ऐड करते थे, लेकिन अब के बार क्या कर देंगे? Net factor income for abroad को क्या कर देंगे? लेस। क्योंकि देखो डोमेस्टिक, डोमेस्टिक में हम net factor income from abroad करते हैं तब हमारे पास क्या जाता है? नेशनल। क्या जाता है? नेशनल। अभी हम नेशनल से जा रहे हैं तो इसको क्या कर देंगे? रिवर्स कर, माइनस कर देंगे। और एमपी, एमपी यानी कि मार्केट प्राइस में से क्या करेंगे? माइनस कर देंगे नेट इनडायरेक्ट टैक्स। बस यहाँ पर क्या नेट इनडायरेक्ट टैक्स कैसे निकालते हैं आपको पता ही है, इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी आप कर लोगे, ठीक है, ओके। नेक्स्ट दिया गया है आपका फिर domestic product at factor cost. ये आप बोल सकते हो कि सर इंपॉर्टेंट पॉइंट आप बोल सकते हो, यही है सारा सारा का सारा इसमें। Domestic product at factor cost, domestic product at market price में क्या करेंगे? इनडायरेक्ट टैक्स और सब्सिडी। इस इनडायरेक्ट टैक्स और सब्सिडी को हम क्या बोलते हैं? नेट इनडायरेक्ट टैक्स। क्या बोलते हैं? नेट इनडायरेक्ट टैक्स। ये कैसे निकालते हैं net indirect tax? Sir indirect tax, indirect tax minus subsidy से हम क्या निकालते हैं? नेट इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है, ओके। फिर आता है G N P M P और G D P M P दे रखा तो क्या करें? देखो अभी जी है, जी है, डी का एन बनाना है तो net factor income from abroad जोड़ देंगे, एम पी तो एम पी है ही, उसमें कोई चेंज करना आपको नहीं है, ओके। नेक्स्ट आता है आपका बार फिर N N P M P. Next क्या दे रखा है? N N P M P. तो आपके पास अगर G D P M P है तो क्या करेंगे? जी को एन में कन्वर्ट करने के लिए डेप्रिसिएशन लेस और डी को एन में कन्वर्ट करना net factor income from abroad, abroad जोड़ देंगे। तो ये कुछ दिया गया है वही same ditto. N N P M P है तो जी एन पी दे रखा है डेप्रिसिएशन, ये कर लोगे आप, ठीक है। नेक्स्ट है फिर आगे वही चीज़ें दी गई है बार बार। नेक्स्ट दे रखा है फिर इसमें, यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम, net, net factor income from net sorry national disposable income. क्या दे रखी है? National disposable income. यहाँ से स्टार्ट करते हैं और ये आपका हो जाएगा पर्सनल इनकम तक, पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम तक, यहाँ तक।
ये देखिए, ये जो सर्कल देखा पूरा का पूरा जो मैंने डायग्राम में यहाँ पर लिख दिया है, इसमें क्या कुछ दे रखा है आपके पास नेशनल डिस्पोजेबल इनकम है। क्या है? नेशनल डिस्पोजेबल इनकम। और आपको क्या कहाँ पर जाना है? आपको जाना है पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम, यानी कि नेशनल डिस्पोजेबल इनकम से कहाँ पर आना है? पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम से। तो ये स्टेप दे रखे हैं, तो ये आपको याद रखना है। नेशनल डिस्पोजेबल इनकम कैसे निकालते हैं? अगर आपके पास National income है, क्या है? National income है, उसमें नेट इनडायरेक्ट टैक्स आप जोड़ दोगे, प्लस में net current transfer from rest of the world आप इसके अंदर जोड़ दोगे, यानी कि इसके बाद आपके पास आ जाएगा नेशनल डिस्पोजेबल इनकम। अब एक बार आपने अगर नेशनल, नेशनल डिस्पोजेबल इनकम निकाल ली तो क्या करोगे? Gross national, national disposable income अगर आपके पास है तो करंट रिप्लेसमेंट कॉस्ट को लेस कर दो। इसी तरह factor income from the domestic product accounting private sector के लिए, factor income मतलब फैक्टर कॉस्ट पे, फैक्टर का नाम आते ही आपको लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योर याद आना चाहिए, उनके जो हम एफर्ट के बदले में दे, देते हैं उसको हम factor income बोल देते हैं। Income from property, entrepreneur accounting to the government department, ये आप याद कर लेना है यहाँ पर, ठीक है। इसी तरीके से प्राइवेट इनकम आपको निकालनी है, क्या निकालनी है? प्राइवेट इनकम, ठीक है। प्राइवेट इनकम निकालनी है तो क्या करेंगे? factor income जो आपने ऊपर निकाला ना, वही factor income from the net domestic product to the private sector, इसमें फिर आपका net factor income from abroad, interest on national debt, current transfer from government, current transfer from rest of the world, तो ये सारा का सारा सिंपल सा आपका दे रखा, तो ये थ्योरी थोड़ा याद कर लेना फॉर्मूले इसके। पर्सनल इनकम देखो, आपने अगर एक निकाल लिया, आपने क्या कर लिया, आपने अगर एक निकाल लिया तो फिर इसके बाद तो आपको factor income from domestic product निकालने के बाद तो आपको डिटेल में वही दे रखा है सारा का सारा। पर्सनल इनकम कैसे निकालेंगे? प्राइवेट इनकम निकालना। प्राइवेट इनकम कैसे निकालेंगे? factor income निकालना। factor income कैसे निकालेंगे? Net national domestic disposable income निकाल दी तो ये कैसे निकालेंगे? जब नेशनल डिस्पोजेबल इनकम होगी, ठीक है, नेशनल डिस्पोजेबल इनकम होगी तो नेशनल डिस्पोजेबल इनकम में यही हम ऐड करते हैं, ओके। तो आगे दिया गया है आपका, इसके बाद ये आप करो तो इकट्ठा ऐसे ही याद करना, कंप्लीट का complete. National income at current price, national income at current price हम करने वाले हैं। एक होता है आपका national income at current price और एक होता है आपका national income at constant price, current price और कांस्टेंट प्राइस। देखिए करंट प्राइस, करंट प्राइस का मतलब क्या हो गया कि change in price and change in physical output, यानी कि National income पर दोनों का इफेक्ट पड़ता है, प्राइस का भी और आपके फिजिकल आउटपुट का भी। पी का मतलब प्राइस और क्या का मतलब आपका आउटपुट दे रखा क्वांटिटी, और वाई का मतलब यहाँ पर इनकम है। कांस्टेंट में क्या होता है, प्राइस को फिक्स मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं, प्राइस को फिक्स, यानी कि आउटपुट में चेंज होने से National income में क्या चेंज होगा उसको हम क्या बोलते हैं, कांस्टेंट प्राइस बोलते हैं, national income of constant. इसमें दोनों फैक्टर आपके वेरिएबल होते हैं, both are variable, both are variable, दोनों का इफेक्ट पड़ता है प्राइस का और क्वांटिटी का किस पे, National income पर। इसमें सिर्फ किसका पड़ता है, ओनली ऑन क्वांटिटी का इफेक्ट पड़ता है किसके ऊपर, National income पर। ठीक है, okay. G D G N P deflator, G N P deflator, ये फॉर्मूला क्या है, nominal G N P divide by real G N P into hundred, हम इसके थ्रू निकाल सकते हैं। G N P deflator, G N P deflator क्या कुछ दिया गया है, G N P deflator is an economic metric, ये एक इकोनॉमिक मैट्रिक है that accounts for the effect of inflation, यानी कि ये इन्फ्लेशन के अकाउंट को दिखा, यानी कि इन्फ्लेशन का क्या प्रभाव पड़ा वो दिखाता है किस पे, in the current year GNP, यानी कि करंट ईयर जीएनपी पर, कि इसके ऊपर किसका इफेक्ट, इसके ऊपर आप बोल सकते हो कि इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन का क्या इफेक्ट पड़ा है उसको जो नोट डाउन करते हैं वो किस में आता है आपका, जीएनपी डिफ्लेटर में आता है। ठीक है, अ, क्या कुछ पढ़ा हमने कि GNP deflator is an economic metric that account for the effect of inflation in the current year GNP. ठीक, current year GNP by converting, by converting its output, यानी कि आउटपुट को चेंज करने से its output to a level relative to a base period, related to a base period. ठीक है, यानी कि एक बेस पीरियड को लेकर अगर आप आउटपुट में कन्वर्ट कर रहे हो तो उससे होने वाली इन्फ्लेशन का जीएनपी पर क्या इफेक्ट पड़ता है उसको क्या बोलते हैं, जीएनपी डिफ्लेटर। ठीक है, ओके। नेक्स्ट अपने पास दे रखा है value addition, value of output minus intermediate consumption. ये हम अभी पढ़ के आए थे, हमें आपको याद हो तो हमने क्या किया था, ग्रोस, ग्रोस वैल्यू एडिशन हमने किया था ना, अभी हमने किया था G D P M P हमने किया था, तो इसके साथ हमने किया था G V A M P, gross value added. हमने क्या किया था, ग्रोस वैल्यू एडिड का हमने पढ़ा था। तो वही देखा वैल्यू एडिशन यानी कि ग्रोस वैल्यू एडिड, ये कैसे निकालते हैं, ये हमने एक फॉर्मूला ये रहा, एक हमने किया था sale plus closing stock minus opening stock minus intermediate consumption, एक हमने फॉर्मूला वो किया, दो फॉर्मूले किए थे, एक यहाँ दे रखा एक वहाँ पर। अगर सारी की सारी आप सेल बेच कर देते हो तो सारी की सेल को ही क्या बोलेंगे, वैल्यू एडिशन। अगर मान लीजिए सेल का एक पार्ट रह जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, सेल प्लस में स्टॉक, चेंज इन स्टॉक, ये क्या आप क्या होता है, वैल्यू एडिशन हो सकता है। चेंज इन स्टॉक का मतलब होता है opening stock, closing stock minus opening stock. फिर आता है आपके पास जीडीपी एमपी। अब जीडीपी एमपी दे रखा है, इनके gross domestic product at market price, gross value added by the all the producing enterprise within the domestic territory of the country during the previous year, या कोई भी एक पर्टिकुलर ईयर के बारे में बात की गई। ठीक है, तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आज का वो दे रखा आपका ये, इसमें पूरा क्रक्स दे रखा निकाल के, तो आपको ये टेबल थोड़ी याद कर लेना बस। ये यहाँ पर हम कर रहे हैं ये वाली टेबल, दोबारा से बना देते हैं ये वाला, ठीक है। ये टेबल आपको याद करनी है। क्या कुछ दे रखा देखिए, इसमें बिल्कुल बारीकी से समझाई गई हर चीज़ को। पहले क्या दे रखा जी डी पी एम पी, अब देखो जी में से डेप्रिसिएशन घटाया तो जी से क्या बन गया एन, ठीक है, ओके। अब आ गया क्या आपका N D P M P आ गया। अगर हमने डी में से नेट इनडायरेक्ट टैक्स, डी में से सॉरी, अगर हमने, अगर हम एम पी में से नेट इनडायरेक्ट टैक्स घटा देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा एफ सी का आ गया। अब हमें डी को करना है एन में कन्वर्ट, तो सिर्फ net factor income from over, जो मैंने पहले करवाया वही है, इसमें थोड़ा बस आगे पीछे दे रखा है, इसके अलावा ज़्यादा नहीं है। तो होप सो आपको ये समझ में आ गया होगा। और अब हम पढ़ते हैं सम मेमोरेबल पॉइंट, यानी कि question paper point of view से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके हैं, तो जल्दी जल्दी करते हैं। फर्स्ट वन, ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है आपका, प्रीवियस ईयर में ये क्वेश्चन आया हुआ है, यानी कि ठीक है ना, प्रीवियस ईयर का एमसीक्यू। इनको सीक्वेंस में लगाना पूछा गया था एक बार कि ईयर के अकॉर्डिंग इनको सीक्वेंस में लगाइए, कब कब इनका, अ, इनोवेशन हुआ था, कब आए थे ये, कब प्रपाउंडेड किए गए थे उसके कारण। तो कुर्नोट ने ड्यूओपोली मॉडल किया था 1838 में, बर्नार्ड ने 1880 में, एजवर्थ ने 1897 में, ठीक है, स्टैकल ड्यूओपोली मॉडल 1933 में, चैम्बरलिन ने 1934 में, स्वीजी ने, पॉल स्वीजी, इसको किंग की डिमांड करो, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, किंग की डिमांड करो, पॉल स्वीजी ने दिया था, ये डायरेक्ट भी पूछ लेता है। 1939 में बर्नोल ने, सॉरी, बाउ, बोमोल ने, बोमोल ने सेल मैक्सिमाइजेशन मॉडल भी दिया है, ये भी याद रखना, बोमोल ड्यूपोली मॉडल भी दिया है कब, 1959 में, और न्यूमैन और मॉर्गनस्टर्न ने कितने में दिया था, 1944। तो इनकी सीक्वेंस आपको याद होनी चाहिए, ये सीक्वेंस बहुत बहुत ज़्यादा बार पूछी जाती है। ओके, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन की जो थ्योरी है वो दी थी पीगू ने, और exception of law of demand दिया था बहमन ने, ठीक है, बनहैम ने, हैम ने, ये याद रख लेना। और इम्परफेक्ट कंपटीशन दिया था जॉन रॉबिन्सन ने, पॉजिटिव इम्पैक्ट ऑफ मोनोपोली दिया था आपका जोसेफ शम्पीटर ने। Demand curve indicate downward slope, आपको पता है डिमांड कर्व का ऐसा बनता है, ये क्या इंडिकेट कर रहा है, डाउनवर्ड स्लोप है, लेफ्ट से राइट, देखो यहाँ लेफ्ट, यहाँ से स्टार्ट होकर लेफ्ट राइट तक जाता है, नेगेटिव स्लोप है। इनवर्स रिलेशनशिप होता है, यहाँ पर आपको पता है प्राइस लिखते हैं, यहाँ पर हम क्या लिखते हैं, क्वांटिटी लिखते हैं, ये याद रख लेना, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं फिर दिया गया था, इसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे, ये तीनों को हम इकट्ठा पढ़ने वाले हैं। Firstly propounded by Dalton, Dalton ने क्या दिया था, ये दिया था आपका प्रिंसिपल ऑफ मैक्सिमम। अगर सोशल वेलफेयर लिख देता हूँ यहाँ पर, क्या लिख देता हूँ, सोशल, एग्रीगेट की जगह मैंने सोशल वर्ड लिख दिया, तो ये तो दिया था डाल्टन ने। किसने दिया था, डाल्टन ने, ठीक है ना। Principle of maximum social welfare दिया था डाल्टन ने। इंडिविजुअल एम इज, देखो इंडिविजुअल एम होता है सेल्फ सेटिस्फेक्शन, जबकि गवर्नमेंट का एम होता है सोशल वेलफेयर, और इस सोशल वेलफेयर के ऊपर ही principle of maximum social welfare दिया था डाल्टन ने। पीगू ने जो दिया था उसके बाद में principle of maximum aggregate welfare के बारे में बताइए, इनकी बुक का नेम है, आप बोल सकते हो। ओके, तो नेक्स्ट इसमें दिया गया नॉर्मल गुड्स और आपकी इन्फीरियर गुड्स के रिगार्डिंग। नॉर्मल गुड्स जो हम नॉर्मली यूज करते हैं, कंज्यूम करते हैं, जैसे normal goods are those goods उस सब्स्टिट्यूट इफेक्ट। देखो एक होता है प्राइस इफेक्ट, क्या होता है प्राइस इफेक्ट। प्राइस इफेक्ट कैसे निकालते हैं, income effect, income effect plus में इनकम इफेक्ट, या प्लस बोल लो या फिर एंड बोल दो आप, सब्स्टिट्यूट इफेक्ट प्रिंसिपल, सॉरी मैं यहाँ पर वही लिख देता हूँ आपको कंफ्यूजन नहीं, कंफ्यूजन नहीं होगी। प्लस का सिंबल लगा देते हैं हम यहाँ पर, थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं, प्लस का सिंबल, ठीक है। ये तो आपका क्या प्राइस इफेक्ट के रिगार्डिंग दिया गया है। ओके, अब बात करते हैं सर गुड्स की। या तो हो सकता है नॉर्मल गुड्स, नॉर्मल, या हो सकती है इन्फीरियर गुड्स। मैं चार्ट बना देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा कंफर्ट रहोगे। और फिर हम बना देते हैं गिफन गुड्स। क्या बना देते हैं, गिफन गुड्स, ठीक है। तो गिफन गुड्स के रिगार्डिंग, तो अभी इसमें क्या है, नॉर्मल गुड्स के अंदर प्राइस इफेक्ट क्या होता है, पॉजिटिव। क्या होता है, पॉजिटिव। इन्फीरियर गुड्स के अंदर नेगेटिव होता है, गिफन के अंदर भी नेगेटिव होता है। ये प्राइस इफेक्ट के बारे में बात है। इसके बारे में बात है, प्राइस इफेक्ट के बारे में बात है, बराबर। ओके, देखो इनकम इफेक्ट नॉर्मल गुड्स के केस में पॉजिटिव, इनकम बढ़ेगी, आपको याद हो ये बनता है इनकम के लिए, वाई से डिनोट करते हैं, इनकम बढ़ी आपका डिमांड भी बढ़ती जाएगी, डी डी सॉरी डिमांड भी बढ़ती जाएगी, तो ये पॉजिटिव। सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट हमेशा ही नेगेटिव होगा, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट तो हमेशा ही क्या होगा, नेगेटिव होता है, ये याद रख लेना। सब्स्टिट्यूट इफेक्ट हमेशा क्या होता है, नेगेटिव होता है हर केस में, चाहे वो आपकी नॉर्मल गुड्स हो और चाहे वो आपकी इंफीरियर गुड्स हो, चाहे Giffen goods. Okay okay next जो इंफीरियर गुड्स के केस में इनकम इफेक्ट नेगेटिव और इस गिफन गुड्स के केस में भी नेगेटिव, क्योंकि देखिए गिफन गुड्स है ना वो इंफीरियर गुड्स का ही एक पार्ट है, यानी कि घटिया से भी घटिया वस्तुओं को हम गिफन गुड्स बोलते हैं। तो जो सिंबल आप इंफीरियर गुड्स में यूज करोगे वही सारे सिंबल आपके गिफन गुड्स में भी होंगे। ओके, सिर्फ जो यहाँ पर समझने वाला पॉइंट है, जो पेपर में जहाँ से क्वेश्चन बनता है आपका, वो बनता है ये। देखो नॉर्मल गुड्स में इनकम इफेक्ट पॉजिटिव होता है और सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या होता है, नेगेटिव होता है, तो आप ये बोल सकते हो, ठीक है। लेकिन इंफीरियर गुड्स में दोनों नेगेटिव होते हैं, लेकिन इंफीरियर गुड्स में सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ज़्यादा होता है। क्या होता है, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ज़्यादा होता है। सर दोनों नेगेटिव है लेकिन सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या होता है, ज़्यादा होता है। जबकि आपका गिफन गुड्स में इनकम इफेक्ट ज़्यादा होता है। गिफन गुड्स में क्या होता है, इनकम इफेक्ट ज़्यादा होता है। बस यही यहाँ से क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है, तो ये आपको आना चाहिए। क्या कुछ दिया गया है इसके अंदर, देखिए नॉर्मल गुड्स में price effect positive, income effect positive, substitution goods effect तो हर केस में नेगेटिव होता है। इंफीरियर गुड्स में सर सब कुछ नेगेटिव होता है लेकिन इनकम सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ज़्यादा होता है इनकम इफेक्ट से, और गिफन गुड्स में सर इनकम इफेक्ट ज़्यादा होता है सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से। तो एक तो ये आपका, एक जो यहाँ पर क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है, देखिए लॉ ऑफ डिमांड के बारे में और पूछ लिया जाता है इसी के साथ कि लॉ ऑफ डिमांड, यहाँ तो लॉ ऑफ डिमांड इंप्लीमेंट होगा, देखिए इस केस में लॉ ऑफ डिमांड लागू होता है, इस केस में भी लॉ ऑफ डिमांड लागू होता है, वेरी गुड। लेकिन गिफन गुड्स में डिमांड करो अपवर्ड होता है, क्या होता है, अपवर्ड। देखिए हाँ जी, इंफीरियर गुड्स में, सही सुना आपने, इंफीरियर गुड्स में भी लॉ ऑफ डिमांड इंप्लीमेंट होता है। ये जो मैं लिख देता हूँ लॉ ऑफ डिमांड लागू होगा। सिर्फ गिफन गुड्स में लॉ ऑफ डिमांड लागू नहीं होता। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब ये होगा सर जो अब तक हम exception of law of demand पढ़ते आए हैं वो सिर्फ और सिर्फ गिफन गुड्स में लगते हैं, ना कि इंफीरियर गुड्स में। तो ये जो टेबल है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसका स्नैपशॉट ले सकते हैं, ठीक है, और यहीं से पेपर बार बार पेपर में हर बार पूछे जाते हैं। ओके, तो अभी हम इसको डिटेल से करेंगे तो जल्दी कर लेंगे। देखो normal goods are those goods substitution effect is negative but income effect is positive, ये हम पढ़ के आए हैं, देख लो जी, ठीक है। यहाँ पर मैं एंड का सिंबल लगा देता हूँ। Positive income effect move the same direction as the negative income effect, negative substitution effect. अब देखो इनकम कहाँ जाएगी, अब देखो मैंने बोला ना, ये मैं बोलता हूँ कि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ज़्यादा है इन्फीरियर में, तो इसका मतलब प्राइस इफेक्ट का ऊपर किसका इफेक्ट पड़ रहा है ज़्यादा, सब्स्टिट्यूट्स का। तो जैसे सब्स्टिट्यूट जाएगा वहीं पर प्राइस चला जाएगा, ठीक है, ओके। इसके अलावा positive effect move in the same direction, same direction का मतलब क्या होता है, सॉरी सेम डायरेक्शन का मतलब क्या होता है जी, डिमांड करो बनेगा। ये अगर ये भी नेगेटिव है तो नेगेटिव ही चले ही जाएगा, ये याद रख लेना। Both substitution and income effect lead inverse relationship between price and demand. यहाँ पर प्राइस हम लिखते हैं और यहाँ पर डिमांड हम लिखते हैं। ये कैसे निकालते हैं आपको पता है। इन्फीरियर गुड्स में क्या करेंगे, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट प्लस में प्राइस और प्लस इनकम इफेक्ट, यानी कि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट निकालना है, क्योंकि इफेक्ट देखो इन्फीरियर में किसका इफेक्ट ज़्यादा होता है, सब्स्टिट्यूशन का, इनकम का कम होता है, इसलिए इसको निकाल दिया। कर लोगे। नॉर्मल में प्राइस का होता है क्योंकि दोनों बराबर सही है तो इसको हम प्राइस का लेके चल पड़े, इनकम प्लस यहाँ पर प्लस का निशान लगे प्राइस हो जाएगा। Substitution effect greater than income effect, okay.
Okay, let's move to Giffen goods. Income effect, price effect plus में आपका सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। देखो गिफन का नाम आया तो हमने इनकम इफेक्ट को ले लिया, क्योंकि इनकम इफेक्ट का जो रोल होता है वो ज़्यादा होता है बजाय कि सब्स्टिट्यूशन के। हालांकि नेगेटिव दोनों ही होते हैं, और जो डिमांड अपवर्ड बनता है या जो आप एक्सेप्शन ऑफ डिमांड है वो सिर्फ गिफन गुड्स में लगती है, इन्फीरियर में नहीं लगते। पहला इनकम इफेक्ट ज़्यादा सब्स्टिट्यूशन से, और तो सारे आपने कर ही लिए थे, ठीक है। तो यहाँ तक था आपका ये इनकम इफेक्ट और ये, ये वाला हो जाएगा। अभी नेक्स्ट दिया गया आपका शट डाउन पॉइंट। क्या दे रखा है? शट डाउन पॉइंट। आपको याद हो तो हमने पहले भी किए थे शट डाउन पॉइंट के रिगार्डिंग। देखिए शट डाउन पॉइंट क्या होता है, मान लिया कि ये कॉस्ट दे रखी है आपके पास, ठीक है, एबीसी हम पहले कर चुके हैं, वही करवाता हूँ आपको। देखिए shut down point, shut down price और एबीसी। देखो एक होता है आपका एवरेज कॉस्ट, क्या होती है? एवरेज कॉस्ट, एवरेज कॉस्ट ये बनती है एवरेज फिक्स कॉस्ट प्लस में एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। अगर आप वेरिएबल कॉस्ट को अचीव कर पा रहे हैं तो आप बिजनेस को कंटिन्यू रखें, यानी कि ये पॉइंट एक ऐसा होता है जहां पर आपको सोचना पड़ता है क्या, अगर इससे कम, अगर आप फिक्स कॉस्ट तो निकाल पा ही नहीं रहे और आप वेरिएबल कॉस्ट भी नहीं निकाल पा रहे तो बिजनेस को बंद कर दो। लेकिन अगर आप फिक्स कॉस्ट नहीं निकाल पा रहे लेकिन सिर्फ वेरिएबल आप निकाल रहे हो तो एक दिन आपका बिजनेस चल जाएगा, इसलिए सिर्फ बिजनेस को कंटिन्यू रखो। यानी कि जब तक आप वेरिएबल खर्चे निकाल रहे हो तब तक आप बिजनेस को क्या कर सकते हो, कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि फिक्स कॉस्ट तो आपकी आनी ही आनी है। इसके अलावा फिर यहाँ से दे रखा आपका ऑर्डिनल के रिगार्डिंग, ये पूरा का पूरा स्लैब ऑर्डिनल के रिगार्डिंग हम बात करेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ से लेकर और यहाँ तक ऑर्डिनल हम पढ़ने वाले हैं। क्या कुछ देखिए, ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस को प्रेफर दी जाई गई है कार्डिनल से। किससे प्रेफर दिया गया? कार्डिनल, क्योंकि कार्डिनल में होते हैं सर नंबर एक दो तीन, ऑर्डिनल में होते हैं ऑर्डर या रैंक, ऑर्डर या रैंक के थ्रू, तो ये ज़्यादा दिखाता है। ड्यू टू बाइफर्केशन, क्योंकि देखो ऑर्डिनल इफेक्ट के अंदर, हाँ ये पेपर में पूछा गया कि ऑर्डिनल इफेक्ट में प्राइस को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, किस किस में, एक तो आपका इनकम इफेक्ट और एक आपका सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट, इनकम इफेक्ट और सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। और, अ, कार्डिनल में, कार्डिनल में सिर्फ प्राइस इफेक्ट लिखा गया है, इसको इनकम इफेक्ट या सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट के बारे में आगे बाइफर्केट नहीं किया गया। तो एक तो ये क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है मोस्टली अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। इसके अलावा मिनिमम L A C, L A C करो आपको अगर याद हो तो हमने कैसे बनाया था, ऐसे एल ए सी, ठीक है। यहाँ पर इसके अंदर हमने जो शॉर्ट रन करो थे ऐसे बनाए थे वो, ये था short run average cost करो, शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट करो, शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट। तो जहाँ पर एल ए सी का मिनिमम होगा वहाँ पर जो करो टच करेगा, मान लीजिए ये एक दो तीन है तो दो तक हम ये प्रोडक्शन करेंगे, ये क्या था मिनिमम। तो इसी के बारे में बात करें, minimum long run average cost curve can be determine on the, एक तो ये प्लानिंग करो होता है कि आपको इससे आगे नहीं जाना सर, आपको सिर्फ दो ही प्लांट यूज करने चाहिए, तीसरा नहीं करना चाहिए। दूसरा ये लीनियर प्रोग्रामिंग प्रोडक्शन फंक्शन है, यानी कि कितना आपका इनपुट आउटपुट उसके रिगार्डिंग दिखाता है। फिर आपका L A C for a normal goods की कंडीशन में दिखाया गया है। इसके अलावा फिर नेक्स्ट है comparative cost theory is static based on the fix supply of the factor of production. यानी कंपैरेटिव कॉस्ट जो कॉस्ट थ्योरी है ये आपकी बेस होती है fix supply of factor of production पे, यानी कि सप्लाई क्या होती है, फिक्स होती है आपकी। Constant average cost over a range of output, यानी कांस्टेंट एवरेज कॉस्ट। देखिए आपने ऐसे सुना होगा ना, यू शेप होता है कॉस्ट करो, कोई भी मान लीजिए कि कॉस्ट है ये कैसा होता है, यू शेप होता है। तो ये यू शेप ऐसे बनाया गया है, देखो ऐसे बनेगा यू, आपको याद हो तो यू थोड़ा सा ऐसे बनता है यू, ये यू बनेगा। तो ये जो कांस्टेंट वाला पार्ट है ये दिखाया गया है, इसको बोलते हैं रिजर्व कैपेसिटी। क्या बोल देते हैं, reserve capacity. Due to production और material cost effect average cost become the constant momentarily. Momentarily का मतलब होता है, मोमेंटरली, मोमेंटरली का मतलब होता है क्षण भर, थोड़े से टाइम के लिए बिल्कुल। यानी कि ऐसा क्यों होता है, यानी कि जो आपने बनाया ये यू शेप जो ये होता है, ये, ये थोड़े टाइम के लिए था, ऐसा नहीं होता कि ऐसे चलता रहेगा। यानी कि बिल्कुल आपने देखा हो तो आप हमेशा ऐसे बनाते हो, बस थोड़ा सा यू दिखाते हो, वी नहीं बनाते, यू शेप बनाते हो। तो ये थोड़े टाइम के लिए होता है, क्यों होता है, due to production and material cost, यानी कि प्रोडक्शन और मटेरियल कॉस्ट के इफेक्ट के कारण एवरेज कॉस्ट करो हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट होता है, लेकिन थोड़ा सा थोड़े टाइम के लिए, यानी कि यू शेप बनाता है, वी से यू पे आ जाएगा लेकिन सीधा ऐसे चलेगा। Economic and diseconomy of scale में normal average cost U shape होता है। यू शेप कैसे होता है, इकोनॉमी, इसको बोलते हैं इकोनॉमी, क्या बोलेंगे, इकोनॉमिक। और जो ये उठ रहा है ना पार्ट, इसको बोलते हैं डिस इकोनॉमी, डिस इकोनॉमी। यानी कि इकोनॉमी के अंदर क्या कॉस्ट कम होती जा रही है, क्या और ये कॉस्ट कम होती है, डिस इकोनॉमी की कॉस्ट बढ़ती जा रही है। Economic capacity make modern long term average cost curve L shape. और देखिए यानी कि आप ये मानो कि ये जो long run average cost curve है ये तो है ट्रेडिशनल के अकॉर्डिंग, किसके अकॉर्डिंग है, ट्रेडिशनल के अकॉर्डिंग, ठीक है। लेकिन अगर मॉडर्न के अकॉर्डिंग बनाए तो इसने बोला कि मॉडर्न के अकॉर्डिंग ये एल शेप बनेगा। कैसे बनेगा, एल शेप, यानी कि अब वो ऊपर नहीं उठने पाएगा। क्यों, वो मैनेजर की एफिशिएंसी लगा लो आप, या फिर टेक्नोलॉजी के कारण लगा लो, ये भी एल ए सी है, लेकिन ये है मॉडर्न के अंदर। किसके अंदर है, मॉडर्न के अंदर, ठीक है। तो ये जो एल ए सी करो है ये क्या है आपका, एल शेप हो जाता है। ओके, नेक्स्ट वन आता है आपका लीनियर प्रोग्रामिंग।
लीनियर प्रोग्रामिंग के रिगार्डिंग दिया गया है। Linear programming technology technique of the linear programming, LP बोल दो इसको, फॉर्मुलेटेड बाय द एल वी, ये दिया गया था L V Kantorovich, L V Kantorovich. The present version of the simplex method of the LP was the formulated by, ये दिया गया था आपका डेंट जिंक के थ्रू, इसका डेंट जिंक के थ्रू, ठीक है। तो लीनियर प्रोग्रामिंग क्या है इसके बारे में देखिए यहाँ पर दिया गया है। Linear programming is a planning technique, ये एक प्लानिंग टेक्निक है that permit some objective function, ये हमें कुछ ऑब्जेक्टिव फंक्शन को परफॉर्म करने का परमिट देती है, अलाउ कर, अलाउ करती है टू बी मिनिमाइज और maximise within the framework of the given situational आप रिस्ट्रिक्शन, यानी कि कुछ रिस्ट्रिक्शनों के साथ हम मिनिमाइज मैक्सिमाइज कर सकते हैं अपने काम को, ये लीनियर प्रोग्रामिंग के थ्रू किया जाता है। अच्छा जी, नेक्स्ट आता है game theory. This concept of the game theory is given by John von Neumann और ऑस्कर मॉर्गनस्टर्न। तो आप न्यूमैन और मॉर्गनस्टर्न इन दोनों से डायरेक्ट ऐसे याद रख सकते हो, इन्होंने game theory of game and economic behaviour के बारे में बताया है। एक गेम थ्योरी सिचुएशन क्या होती है जहाँ पर एक जीतता है दूसरा हारता है, बिजनेस गेम बोल सकते हैं आप। A game is a situation in which two and more participant take part in a certain conflict objective where some player may get positive और other gain and other are loss. यानी कि अगर कोई कॉन्फ्लिक्टिव ऑब्जेक्टिव है तो एक जीतता है एक हारता है, उसको हम क्या बोलते हैं, गेम थ्योरी, ठीक है। Game theory use to resolve the conflict situation of the business and military operation, यानी कि बिजनेस की प्रॉब्लम और मिलिट्री मिलिट्री ऑपरेशन को सोल्व आउट करते टाइम हम गेम थ्योरी का यूज करते हैं। The finite number of rational player having definite course of action play play game for resolving the conflict. कहने का मतलब क्या है कि अगर आपको अपनी कोई बात मनवानी है, जैसे कंपनियां डील करती है नॉर्मली, तो क्या करती है, यही चाहती है कि उसका प्रॉफिट मैक्सिमम हो, ना ये कि ये कि उसका भी प्रॉफिट मैक्सिमम हो। यानी कि एक कंपनी अपने प्रॉफिट को क्या करेगी, मैक्सिमाइज करना चाहेगी, इसलिए वो, और ये क्या गेम थ्योरी का मानना क्या है सर, अगर आप दूसरे एक को लॉस होगा तभी दूसरे को प्रॉफिट होगा, ये गेम थ्योरी के अंदर माना जाता है। ये किसने दी थी, न्यूमैन और मॉर्गनस्टर्न ने, ये याद रखना आपको। फिर दे रखा आपका दो थ्योरी दी गई, इनको साथ में करते हैं, एक दे रखा पार्ट और एक दे रखा सी ए पी एम, ठीक है। पार्ट थ्योरी जो दी गई थी ये टेक्निक है planning and controlling of time only, ये सिर्फ टाइम को कंट्रोल करती है, यानी कि कंट्रोल दी टाइम एलिमेंट, ये सिर्फ टाइम को कंट्रोल करती है। और ये जो टेक्निक है ये टाइम और कॉस्ट दोनों कंट्रोल करती है। किसको कंट्रोल करती है, control the time and cost, ये कॉस्ट और टाइम दोनों को कंट्रोल करती है। पहले तो ये ओके याद रह जाएगा। इसके अंदर जो इवेंट होते हैं यानी कि एक्टिविटी होती है वो क्या होती है, अनसर्टेन, अनसर्टेन इवेंट या एक्टिविटी, पता ही नहीं होता क्या होने वाला है। जबकि इसके अंदर क्या होता है, सर्टेन पहले से ही डिटरमाइन होती है एक्टिविटी, ये ध्यान रखना। इनका मैं डिफरेंस करवा रहा हूँ ताकि आपको याद रह जाए, ठीक है। ओके, ये होती है इवेंट ओरिएंटेड और ये होती है आपकी एक्टिविटी ओरिएंटेड। ये क्या होती है? इवेंट ओरिएंटेड, इवेंट ओरिएंटेड, और ये क्या होती है आपकी एक्टिविटी ओरिएंटेड, इवेंट ओरिएंटेड और एक्टिविटी ओरिएंटेड, ठीक है, याद रह जाएगा आपको। ओके, नेक्स्ट वन दिया गया है, हम्म, इसके अंदर ये जो यूज किया जाता है ये R and D, research and development में इसका यूज किया जाता है ज़्यादातर, यानी कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट, क्योंकि अनसर्टेन एक्टिविटी है ना, तो इसलिए आर एंड डी में इसका यूज किया जाता है। ये कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट में यूज किया जाता है, क्योंकि सर्टेन एक्टिविटी है, सर्टेन एक्टिविटी है तो क्या लिख सकता हूँ मैं, कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट, कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट में यूज किया जाता है, लाइक बिल्डिंग बनाना, कोई शिप बनाना, जहाज बनाना है क्या है, उसमें C A, C P M method use किया। सी पी एम का मतलब एक तो देखो अपने पेपर में ना डायरेक्ट इनकी डेफिनेशन, सॉरी इनका पूछ भी लेता है full form of the critical path method, C P M, critical path method. और ये क्या होता है, प्रोग्रामिंग, सॉरी प्रोग्राम, यहाँ तक भी दे सकता है प्रोग्राम, ऐसे भी दे सकता है, ये ना दे तो कोई बात नहीं। Program evaluation and review technique, PERT, P E R T, ये याद रखना। ओके, पहला। नेक्स्ट वन ये किसने, अ, इंट्रोड्यूस की थी, डेवलप बाय बूज एलन या हैमिल्टन ने 1958 में। इसका एम क्या था, to furnish the polarise fleet ballistic missile programme, ठीक है, polarise fleet ballistic missile programme के लिए इसका यूज किया गया था। जबकि सीपीएम किसके लिए यूज किया था, मॉर्गन आर वोल्कर ने किया था। ये एक कंपनी थी ड्यूपॉन्ट कंपनी, उसके रिगार्डिंग यूएसए कंपनी था, यूएसए कंपनी है ये, किसकी कंपनी है, यूएसए की, ये अलग से यहाँ मेंशन किया गया है, ये याद रख लेना। इसका जो यूज किया गया था in overhauling the chemical plant, chemical plant की ओवरहेलिंग को कैसे कंट्रोल किया जाए 1956 में, इसके रिगार्डिंग हम बात की गई थी, ठीक है। ये कब था, 1958 में, और ये कब था, 1956 में। आप इसकी एक टेबल बना लेना, उसके अकॉर्डिंग करोगे तो और ज़्यादा आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। ओके, इसके अलावा इसमें और ज़्यादा कुछ है नहीं इतना ज़्यादा। और ये क्या है आगे नेक्स्ट दे रखा है, इट यूज डम्मी एक्टिविटी। हाँ जी, इसकी इसमें क्या गया, इट यूज डम्मी एक्टिविटी, इसमें डम्मी एक्टिविटी का यूज किया जाता है, डम्मी इवेंट बोल लो आप ना, अच्छा रहेगा, ठीक है। It not use in dummy activity, no use of dummy event. एक आर, जब हम आर एन डी करते हैं तो डम्मी एक्टिविटी को हमें लेना पड़ता है, डम्मी एक्टिविटी, इसमें डम्मी एक्टिविटी का यूज नहीं किया जा सकता। और इसके अलावा no differentiation in critical and non critical activity, इसमें हम क्रिटिकल plus non critical, non critical दोनों एक्टिविटी को इंक्लूड करते हैं, क्रिटिकल और नॉन क्रिटिकल एक्टिविटी को इंक्लूड करते हैं। जब मतलब दोनों को नो डिफरेंस, यहाँ पे लिख दो no difference, no difference in critical non critical. जैसे इसका नाम है, इसके अंदर बाइफर्केट किया गया है, क्या क्रिटिकल एक्टिविटी को अलग लिखा जाता है, उनके से अलग स्टडी की जाती है, और नॉन क्रिटिकल, क्रिटिकल मतलब जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, नॉन क्रिटिकल एक्टिविटी को अलग से मेंशन किया जाता है। ये इसके पूरे डिफरेंस से तो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा जो इसमें दे रखा आप वो भी पढ़ सकते हैं, like it include three time estimate, like optimistic time, pessimistic time और नॉर्मल टाइम, ये भी याद रखना है। It use the word of the network diagram, event और सेलेक्ट में इसमें यूज किया जाता है। It is suitable for the defence project या ठीक है, ये time can not be really reliable predicted, जहाँ पर टाइम प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता वहाँ पर हम इसका यूज करते हैं पर्ट का, टाइम को कंट्रोल करने के लिए। इसके अलावा है मॉर्गन ने इसमें क्या कहते हैं, use for the scheduling project, industrial setting, plant maintenance, civil construction project, ठीक है, क्रिटिकल पाथ इसके रिगार्डिंग पढ़ते हैं। इसके अलावा टू टाइम और कॉस्ट एलिमेंट को इसमें इंक्लूड करते हैं, पहला नॉर्मल सिचुएशन, दूसरा आपका क्रैश सिचुएशन के अंदर। It is use the word of the arrow diagram, node, nodes या फ्लोट को हम यूज करते हैं, और it is not use dummy activity in dummy activity का इसमें यूज नहीं किया जाता। तो ये जो डिफरेंस है आपको इसको इंडिविजुअल ना पढ़कर डिफरेंस की फॉर्म में ही पढ़ना है, ठीक है, तभी आप इसको अच्छे से कर पाएंगे। नेक्स्ट अपना दे रखा है क्यूइंग थ्योरी। क्या दे रखा है? Queuing theory. क्यूइंग थ्योरी के रिगार्डिंग क्या कुछ दिया गया है? It is develop by the Argan, ये दिया गया था आपका अर्गेन क्रूप इरलैंग, ठीक है, या फिर हम इसके अंदर लिख देता हूं मैं अग्नेर क्रूप इरलैंग, ठीक है। और इसने क्या किया था, when he created models और मॉडल टू डिस्क्राइब द, ठीक है, to model to describe the Copenhagen, ठीक है, कोपेनहेगन टेलीफोन एक्सचेंज थी एक, उसके अंदर इसने क्यूइंग थ्योरी को अप्लाई किया था, <clears throat> ठीक है। This is applicable in telecommunication, telecommunication के अंदर क्यूइंग थ्योरी का यूज किया जा सकता है, ट्रैफिक इंजीनियरिंग के अंदर किया जा सकता है, कंप्यूटर के अंदर, कंप्यूटिंग के अंदर, या particular in the industrial engineering, like industrial engineering में कहाँ कहाँ यूज किया जाएगा, in the design of factory, shop, office, hospital as well as project management. A queuing node can be thought as, queuing node को हम ना ब्लैक बॉक्स भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ब्लैक बॉक्स भी बोलते हैं। ओके, तो ये था अपना सारा पूरी की पूरी, हम्म, पूरा कंसेप्ट हमारा National Income के रिगार्डिंग था और theory of rent के रिगार्डिंग था। ये लेक्चर आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thank you.